नमस्कार and I welcome you all to drx-Mentor। मैं हूं डॉक्टर जैन। Now railway pharmacist का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और 17 अगस्त 2024 से इसके फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो जाएंगे। और स्टिल आप कंफ्यूज हैं कि किस rrb zone से फॉर्म फिलअप करें, कि कट ऑफ देख के फॉर्म फिलअप करें। तो देखिए, कट ऑफ देख के कभी भी फॉर्म फिलअप नहीं किया जाता, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा 2014 और 2019 के सेम रीजन के कट ऑफ में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। कट ऑफ डिपेंड करता है पेपर की टफनेस पे। यदि पेपर टफ आया हुआ है तो कट ऑफ कम जाएगा, यदि पेपर ईजी आया हुआ है तो आपका कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाता है। इस बार इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे कि किस बेसिस पे रीजन सेलेक्ट करना चाहिए। तो चलिए डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। बट उससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सो that आपको फार्मेसी से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट है वो मिलती रहेगी। और आप हमारे चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर मात्र ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में आपको मिलेंगे प्रीवियस ईयर के railway pharmacist, ESIC pharmacist, DSSB pharmacist, JIPMER pharmacist, सभी के क्वेश्चन पेपर आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। स्टेट गवर्नमेंट के pharmacist के क्वेश्चन पेपर भी आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। उनमें जो प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और कई बार क्वेश्चन रिपीट होते हैं। यदि आपने वो पहले से अटेम्प्ट कर रखे होते हैं तो आपका स्कोर इंप्रूव होता है और सिलेक्शन होने के चांसेस भी होते हैं। एडिशनली आप हमारे कम्युनिटी सेक्शन या पोस्ट सेक्शन को विजिट कर सकते हैं, जहां पर अपलोडेड मोर देन 500 एमसीक्यू, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके upcoming railway pharmacist, DSSB and JIPMER pharmacist point of view से। तो कंप्लीट डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए यदि आप सोच रहे हैं कि हम कट ऑफ के बेसिस पे, जैसा कि आपने देखा होगा यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस भी हैं कि कट ऑफ के बेसिस पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं, जहां पे कम कट ऑफ गया है वहां से फॉर्म फिलअप करने पे आपके सिलेक्शन होने के चांसेस ज्यादा होंगे। तो देखिए कभी भी कट ऑफ आपका डिपेंड करता है पेपर की टफनेस पे। यहाँ पर आप देख सकते हैं 2019 का रिजल्ट है, ठीक है, 2019 का पैरामेडिकल कैटेगरी, कैटेगरी का रिजल्ट है ये। देखिए 2019 का cut off of extra candidate यहाँ पर आप देख सकते हैं। रेगुलर कैंडिडेट आप देखिए, रेगुलर कैंडिडेट के यहाँ पे मार्क्स देखिए आप, ठीक है, इलेवंथ कैटेगरी नंबर है, वेस्टर्न रीजन है, pharmacist ग्रेड थर्ड, इसका जो रेगुलर कैंडिडेट है शॉर्ट लिस्टिंग के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं अनरिजर्व का है 55 और ओबीसी का है 54 और ईडब्ल्यूएस का 49 है, ठीक है। अब सेम रीजन में आप 2014 का रिजल्ट देख लीजिए। ये 2014 का रिजल्ट मैंने ओपन किया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं हेल्ड ऑन 8/2/2015 में इसका एग्जाम हेल्ड हुआ था, ठीक है। यहाँ पर स्टाफ नर्स है, pharmacist ग्रेड 2, यहाँ पे आप देख सकते हैं कैटेगरी नंबर 3, टोटल 12 वैकेंसीज यहाँ पर थी वेस्टर्न रेलवे में, वेस्ट सेंट्रल रेलवे और वेस्टर्न रेलवे में, ठीक है। तो यहाँ पर आप कट ऑफ देख लीजिए आप अनरिजर्व का, ठीक है, अपर कट ऑफ मार्क्स है 85 और लोअर कट ऑफ मार्क्स है 73। यहाँ पर आप देखिए लोअर कट ऑफ मार्क्स के इर्द गिर्द भी नहीं है यहाँ पर आपका, देखिए आसपास भी कोई भी आपका कट ऑफ मार्क्स नहीं है। यहाँ पर देखिए 55 गया और यहाँ पर आप देख सकते हैं 85 और 73 इसका लोअर कट ऑफ है। तो अब कट ऑफ के बेसिस पे आप कैसे रीजन सेलेक्ट करेंगे? यदि आपने ये सोच के किया कि यहाँ पर कट ऑफ कम गया था, तो ये कभी भी डिपेंड नहीं करता है। ये डिपेंड करता है कि आपके पेपर के टफनेस पे, पेपर कितना टफ आया है। यदि पेपर टफ आया है तो कट ऑफ कम जाएगा, पेपर ईजी आया है तो कट ऑफ ज़्यादा जाएगा। तो अब आपका क्या क्राइटेरिया होना चाहिए फॉर्म फिलअप होने का, कौन सा रीज़न चूज़ करें। तो देखिए यहाँ पर आपको वे, टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए रीज़न चूज़ करने में, क्योंकि आप देखेंगे एक्सेप्ट टू और थ्री रीज़न, ठीक है, आप चेन्नई को छोड़ दीजिए, मुंबई को छोड़ दीजिए, यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा वैकेंसी है। बात यदि हम रिजर्वेशन वाइज देखें तो वैकेंसी बहुत कम है, इतना कुछ ज़्यादा वैकेंसी नहीं है, सभी जगह ऑलमोस्ट सिमिलर वैकेंसी है। और यदि हम 2019 के कट ऑफ को भी लेके चलें तो आपने सारे कट ऑफ देखे होंगे, लगभग फिफ्टी फाइव टू आपके सिक्सटी इतने के बीच में आपका कट ऑफ है, ठीक है, सभी रीजन में। तो यहाँ पर आप किसी भी रीजन से फॉर्म फिलअप करिए, अपनी प्रिपरेशन बहुत अच्छी करिए, क्योंकि यदि आप ज़्यादा वैकेंसी वाले रीजन से कर देंगे तो वहाँ पर आपको टॉप फाइव में आना पड़ेगा, और यदि कम वैकेंसी वाले से करेंगे तो आपको टॉप टू में आना पड़ेगा, मतलब आपको टॉप रैंकर्स में ही आना पड़ेगा, तब आपका सिलेक्शन होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बहुत अच्छी प्रिपरेशन करना पड़ेगा, ठीक है। अच्छी प्रिपरेशन के लिए सबसे पहले आपको syllabus देखना पड़ेगा, ठीक है। दूसरा, फिर जब आपका syllabus आप पूरा बारीकी से देखिएगा, क्योंकि आप देखेंगे कि उसमें भी बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, जो बी फॉर्म का syllabus है पूरे के पूरे सब सब्जेक्ट वाइज ही उसमें मेंशन कर दिए गए हैं। तो सबसे पहले आपको syllabus देखना पड़ेगा। अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि वैसे भी टाइम बहुत कम है, इसका एग्जाम हो सकता है जल्दी से जल्दी, तो हम इतने सारे syllabus को कैसे कंप्लीट करें। तो देखिए अभी इसका एग्जाम होने के चांसेस बहुत कम है, ठीक है। आपको मुझे जो लगता है कि लगभग छः महीने यहाँ पर एग्जाम के लिए लग जाएगा, क्योंकि अभी प्रीवियसली जो वैकेंसी आई थी आपको पता है आरपीएफ की, एएलपी की, उनके अभी एग्ज़ाम नहीं हुए हैं, तो हम इसका अभी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते इसका इतना जल्दी एग्ज़ाम होगा, इसका एग्ज़ाम थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो syllabus वाइज अपनी प्रिपरेशन करिएगा, पूरा जितना टॉपिक है, और अपकमिंग वीडियोस में हम डिस्कस करेंगे टॉपिक वाइज कौन कौन से एमसीक्यूज पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में, और कौन कौन से टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं जिन्हें हमें डीपली पढ़ना है, तो उसके बारे में मैं अपकमिंग वीडियोस में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर आपकी स्ट्रेटेजी यही रहना पड़ेगा कि प्रिपरेशन आपको बहुत अच्छी करना पड़ेगा, पूरा syllabus आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। जब आपका syllabus हो जाए तो पैरेलली आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, ठीक है। जब आपका syllabus कंप्लीट हो जाए उसके बाद आपको एमसीक्यूज और अच्छे से आपको रिवीजन करना है। रिवीजन देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, यदि आपने रेगुलरली रिवाइज नहीं किया चीज़ों को तो आपके माइंड से वो वाइप आउट हो जाएंगे और आपका कोई मतलब रहेगा नहीं प्रिपरेशन करने का। तो आपको एक अच्छा खासा टाइम देना पड़ेगा प्रिपरेशन के लिए। आप ये सोच के प्रिपरेशन ना करें सिर्फ की सिर्फ railway pharmacist के लिए हम प्रिपेयर करें, ठीक है। ऐसा हो सकता है, मे बी पॉसिबिलिटी है, क्योंकि वैकेंसी कम है तो यहाँ पर सिलेक्शन होने के चांसेस भी बहुत कम है। यदि आपने प्रिपरेशन अच्छी करी तो आपकी प्रिपरेशन वेस्ट तो नहीं जाएगी। आपकी जो अपकमिंग एग्जाम्स हैं जैसे डीएसएसबी का एग्जाम होगा, जिपमर का एग्जाम होगा, आपको सीजीएचएस pharmacist या एसएससी में तो हालांकि नहीं आता है, लेकिन सीजीएचएस में यदि खुद का एग्जाम कंडक्ट कराएगा तो मे बी वहाँ पर आपको मिलेगा। और ईएसआईसी, आईटीबीपी और बीएसएफ में जो pharmacist की वैकेंसी आने वाली है वहां पर आपको इस प्रिपरेशन का बहुत मतलब बेनिफिट मिलेगा। तो आपको ऐसे प्रिपरेशन करना चाहिए जैसे कि आप मतलब एक लॉन्ग टर्म के लिए, और ये लॉन्ग टर्म के लिए इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यदि आप pharmacist बन भी गए और आप यदि आपके पास बी फॉर्म की डिग्री है तो मे बी आप जब बन जाएंगे तो आप फिर अपने जैसे हायर पोस्ट के लिए या फिर आप ड्रग इंस्पेक्टर के लिए प्रिपरेशन करेंगे जिनके पास भी बी फॉर्म की डिग्री है। तो इसलिए आप ये सोच के प्रिपरेशन करें कि हमें लॉन्ग टर्म के लिए और हायर पोस्ट के लिए करना है, क्योंकि हो सकता है कि आपका मतलब पॉसिबिलिटी है, मैं आपको डिमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आपको भी पता है इस बात से बिल्कुल आप आ, आ, वाकिफ़ हैं कि बहुत कम वैकेंसी आई है इस बार। ठीक है, हम प्रीवियस ईयर से कंपेयर करें तो बहुत कम वैकेंसी आई हुई है, तो यहाँ पर सिलेक्शन होने के चांसेस भी बहुत कम है क्योंकि आपको टॉप रैंक में आना पड़ेगा और अच्छी आपको प्रिपरेशन करना पड़ेगा तभी आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा। तो ठीक है, कमिंग टू प्रिपरेशन, यहाँ पर आप यदि आप syllabus कंप्लीट कर लेंगे, आपका थोड़ा एमसीक्यूज आ जाएंगे, तब आप जब लास्ट के टू थ्री मंथ्स होंगे तब आप टेस्ट सीरीज किसी भी जो भी कोचिंग इंस्टीट्यूट है, आजकल बहुत ज़्यादा कोचिंग इंस्टीट्यूट हैं जो कि टेस्ट सीरीज़ के लिए आ, बैचेस ला रहे हैं, तो यदि आप टेस्ट सीरीज तभी ज्वाइन करें जब आपका syllabus कंप्लीट हो जाए। यदि आपने टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर ली, आपने syllabus कंप्लीट नहीं किया है, तो आपको बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी कि आपसे क्वेश्चन बनेंगे नहीं और आप डीमोटिवेट होंगे। तो सबसे पहले आपको syllabus कंप्लीट करना है सो that आपको एक मोटिवेशन आए जब आप भी कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट करें कि आपको ऐसा ना लगे कि आपने क्वेश्चन देखा नहीं है। यदि आप ये देखेंगे कि आपने प्रिपरेशन नहीं करी और डायरेक्ट टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हैं तो आपको क्वेश्चन वहाँ पर ऐसे ऐसे मिलेंगे जो आपने कभी देखे ही नहीं है, तो आप डीमोटिवेट हो सकते हैं और प्रिपरेशन को ही स्किप कर सकते हैं। तो इससे अच्छा है कि आप syllabus कंप्लीट करिए, syllabus आप कंप्लीट करेंगे तो या और प्रॉपरली आप यहाँ पर नोट्स भी बनाइए। मैं आपसे कहूँगा कि नोट्स बनाने का आपको बहुत बड़ा फायदा होगा कि हो सकता है कि इसमें आपका सिलेक्शन ना हो और कोई दूसरी वैकेंसी आपको बड़ी मिले, जैसे डीएसएसबी वगैरह, जिसके यदि अपने फॉर्म फिलअप किए हुए हैं, तो यदि अपने नोट प्रिपेयर किए हुए हैं तो आपको जस्ट रिवाइज करने की जरूरत पड़ेगी, आपको डिटेल में फिर से पढ़ने की जरूरत नहीं होगी सभी कुछ syllabus को। तो इससे यहाँ पर फाइनली टेक होम मैसेज यही है कि अपना रीज़न चूज करने में टाइम वेस्ट मत करिएगा। अपना रीज़न जो आपके पास है या फिर आपको लगता है तो जहाँ पे वैकेंसी है ज़्यादा वहाँ से फॉर्म फिलअप कर दीजिए। बट जो सेकेंडरी, जो प्राइमरी चीज़ है, सेकेंडरी आपका रीज़न है, प्राइमरी चीज़ है, आपको प्रिपरेशन बहुत अच्छी करना पड़ेगा। प्रिपरेशन करने पे ही आपका सिलेक्शन होगा। रीज़न तो कोई भी हो सकता है, यदि आपकी प्रिपरेशन अच्छी है तो आप टॉप फर्स्ट में आ गए तो आपको सिलेक्शन होना निश्चित है। ठीक है, रीज़न से कोई फ़र्क उतना ज़्यादा पड़ेगा नहीं। I hope ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड कमेंट करिए। Thank you. नमस्कार।